9 अप्रैल को सचिन पायलट के जयपुर आवास पर आयोजित प्रेस कांफ्रेंस के बाद से लगातार राजस्थान कांग्रेस में खींचतान जारी है। प्रदेश प्रभारी पूरे मामले पर अपनी रिपोर्ट कांग्रेस आलाकमान को सौंप चुके हैं। हालांकि पूरे मामले को लेकर हाईकमान ने कोई गंभीरता नहीं दिखाई है। कल दिनभर बैठकों का दौर जारी रहा। इधर सचिन पायलट भी 11 तारीख से दिल्ली में जमे हुए हैं। सचिन पायलट के द्वारा उठाए गए मुद्दे को लेकर हाईकमान ज़्यादा गंभीर नजर नहीं आ रहा है। यही कारण है कि 9 तारीख को सचिन पायलट के द्वारा उठाए गए मुद्दों पर 14 तारीख होने पर यानी 5 दिन बीत जाने पर भी किसी तरह की कोई प्रतिक्रिया अभी तक हाईकमान ने नहीं दी है। सचिन पायलट की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने एक लिखित बयान जारी करते हुए पहले ही साफ कर दिया था कि आगामी विधानसभा चुनाव सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं पर लड़ा जाएगा। इधर सीएम गहलोत ने भी स्थिति साफ कर दी है। 11 तारीख को जहां एक तरफ वसुंधरा सरकार के समय हुए भ्रष्टाचार पर कार्रवाई की मांग को लेकर सचिन पायलट धरना दे रहे थे, इस बीच सोशल मीडिया पर सीएम ashok gehlot के द्वारा एक वीडियो शेयर किया गया। इस वीडियो में महंगाई राहत कैंप के बारे में जानकारी दी गई। इस वीडियो को पोस्ट करने के कुछ समय बाद ही सीएम ashok gehlot देश भर में ट्विटर पर एक नंबर पर ट्रेंड करने लगे। पूरे घटनाक्रम पर एक बात साफ हो गई थी कि अब की बार सरकार अपनी जन कल्याणकारी योजनाओं के आधार पर जनता के बीच जाएगी। इधर बुधवार को सीएम आवास पर मंत्रिमंडल की बैठक में 24 अप्रैल से शुरू होने वाले महंगाई राहत कैंप के बारे में जानकारी देने के साथ ही सभी मंत्रियों को कमर कसने के साथ ही धरातल पर तेजी से काम शुरू करने के आदेश दिए हैं। मंत्रिमंडल की बैठक के बाद सीएम ashok gehlot ने पत्रकार वार्ता की। इस दौरान कई पत्रकारों द्वारा सचिन पायलट को लेकर सवाल किए गए तो सीएम ashok gehlot की तरफ से केवल और केवल सभी को एक समान जवाब देते हुए कहा गया कि हम ना लेफ्ट देखते हैं ना राइट देखते हैं, महंगाई राहत कैंप के माध्यम से जनता तक सरकार की जनकल्याणकारी योजना को पहुंचाएंगे, यही हमारा लक्ष्य है। इसके साथ सीएम ashok gehlot ने कहा कि देश में जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है उससे हम प्रदेशवासियों को किस तरह से राहत दे सकते हैं, इस पर हमारा पूरा फोकस है।